नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। मेरा नाम शशांक पांडे है। देखिए, झारखंड विधानसभा चुनाव और उसको लेकर भारतीय जनता पार्टी की जो रणनीति बनी, उसमें ये देखा गया कि भारतीय जनता पार्टी ने Bihar के अपने सहयोगी दल जेडीयू को ज्यादा मौका दिया और उसके बाद ज्यादा भाव भी दिया। वहीं दूसरी तरफ और भी सहयोगी दल थे जो कह रहे थे कि झारखंड में हम चुनाव लड़ेंगे। खास करके अगर बात करें तो चिराग पासवान की, चिराग पासवान ने खूब दमखम दिखाया, वहां पर कार्यक्रम पर कार्यक्रम हो गया। जेडीयू ने कोई कार्यक्रम नहीं किया था, जेडीयू ने बस इतना कहा कि हम चुनाव लड़ेंगे और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी को लगा कि नहीं भैया, जेडीयू को भाव देना जरूरी है और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने जेडीयू को भाव दिया। लेकिन चिराग पासवान रैली करते रह गए, वहां पर कार्यक्रम करते रह गए, भीड़ इकट्ठा करते रह गए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने भाव नहीं दिया। और अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जीतन राम मांझी को भी भाव नहीं दिया। जीतन राम मांझी ने भी कहा था कि हम भी झारखंड से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें भी भाव नहीं दिया। उपेंद्र कुशवाहा भी हैं, उन्हें भी भाव नहीं दिया। पशुपति पारस को तो Bihar में भाव ही नहीं मिल रहा है, झारखंड में क्या भाव मिलेगा, उन पे चर्चा नहीं करते। लेकिन चर्चा चिराग पासवान पे होनी चाहिए कि चिराग पासवान को झारखंड में भारतीय जनता पार्टी ने भाव क्यों नहीं दिया। पांच सीट पर लोकसभा लड़े, पांचों सीट जीत कर आए और इतना अच्छा प्रदर्शन, लेकिन झारखंड में सीट नहीं मिला। बंटवारा इस तरीके से हुआ कि चिराग पासवान को भाव तक नहीं दिया गया। और अब भारतीय जनता पार्टी की जो रणनीति बनी, देखिए जिस तरीके से वीआईपी सीटों पर उम्मीदवारों का चयन हो चुका है, उम्मीदवार उतारे जा रहे हैं। चिराग पासवान के हाथ निराशा लगी है कि क्या करे, हम तो सोचे थे कि प्रेशर पॉलिटिक्स करेंगे तो दो चार सीट मिल जाएगा, चुनाव लड़ेंगे, जीत भी जाएंगे, लेकिन अब ऐसा लग नहीं रहा है। भारतीय जनता पार्टी समझती है कि किसके साथ गठबंधन करेंगे तो फायदा होगा, किसके साथ नहीं करेंगे तो फायदा होगा। अब चिराग पासवान के साथ गठबंधन करके क्या फायदा होगा, भारतीय जनता पार्टी ये बखूबी समझ रही है और इसीलिए उन्होंने चिराग के साथ गठबंधन नहीं किया। और अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी, जेडीयू और वहाँ की जो क्षेत्रीय पार्टी है, सबके साथ गठबंधन करके मजबूती के साथ चुनावी मैदान में उतरने वाली है। झारखंड Bihar का बॉर्डर साझा करता है, तो झारखंड के बॉर्डरी इलाके जो हैं, जहां पर जो राज्य जो है वो, जो जिले जो हैं वो Bihar के जिले से सटे हुए हैं, झारखंड का जो जिला वो Bihar के जिले से सटा हुआ है, उन जगहों पर, उन विधानसभा क्षेत्रों में देखा जाए तो जेडीयू के कुछ वोटर होंगे जिनकी वजह से जेडीयू को फायदा भी पहुंचेगा। खास करके जेडीयू को और फायदा पहुंचेगा क्योंकि वहां पर जो कुर्मी समाज के लोग हैं उनकी संख्या अधिक है। और खीरू महतो को तो आप जानते ही होंगे, जिनको राज्यसभा सांसद नीतीश कुमार ने बनाया था, तो खीरू महतो भी अभी राज्यसभा सांसद हैं। तो वहाँ के जो कुर्मी हैं उनके दिमाग में ये चीज़ें हैं कि हमारे समाज को अगर कोई आगे लेकर चल रहा है तो वो जेडीयू है, Bihar की पार्टी है, झारखंड में आकर हमारे समाज के बारे में काम करती। तो वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष थे खीरू महतो और उनको राज्यसभा भेजा गया आरसीपी सिंह के जगह पर। तो ये भी एक दिमाग में चल रहा है कि खीरू महतो को राज्यसभा बनाया गया था। कुर्मी समाज के जो है, कुर्मी कोयरी जो है, उनके समाज दिमाग में ये चीज़ें हैं कि हमारे नेता हैं, उस समाज से हैं, नीतीश कुमार हैं, हमारे समाज के बारे में सोचते हैं, तो इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को भी पहुंचने वाला है। अब आगे देखिए क्या होगा, किस तरीके से तमाम चीज़ों पर भारतीय जनता पार्टी जो है वो नज़र बनाई हुई है। लेकिन चिराग पासवान को भाजपा ने बड़ा झटका दिया है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.